Hello everyone, this is doctor Sunil और अभी मैं कुछ वीडियोस की सीरीज़ बनाने वाला हूँ जिसके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि क्लिनिक को कैसे सेटअप किया जाता है, क्या क्या क्राइटेरियाज रहते हैं और क्या डॉक्यूमेंटेशंस होता है, कौन से इंस्ट्रूमेंट्स हम रखते हैं क्लिनिक पे, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जैसे लोकेशन क्या होती है क्लिनिक की, कहाँ ओपन करना चाहिए और क्या आप रेडी हैं clinic open करने के लिए या नहीं। तो ऐसे ही कुछ वीडियोस की सीरीज़ अभी आएगी और यहाँ पर उसी सीरीज़ का जो फर्स्ट वीडियो है मैं आपके सामने लेकर आ रहा हूँ, जिसके अंदर आज मैं बात करने वाला हूँ कि आ, क्या BDS के बाद MDS करना ज़रूरी है, क्योंकि ये सवाल बहुत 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 ही ज़्यादा स्टूडेंट्स ने मेरे से पूछा और काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं कि सर BDS के बाद शायद MDS करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि MDS नहीं किया तो स्कोप नहीं है। तो इस सारे जो भी डाउट्स हैं ना, मैं आज आपके सामने क्लियर करने वाला हूँ, तो बने रहिए मेरे साथ। This is doctor Sunil. चलिए स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करता हूँ उसी सवाल से कि क्या BDS के बाद MDS करना ज़रूरी है या नहीं। तो आंसर है ज़रूरी नहीं है। क्यों ज़रूरी नहीं है वो भी जान लीजिए। देखिए, जब भी हम BDS कर लेते हैं, ठीक है, तो BDS के बाद हमारा जो इंटर्नशिप का टाइम चल रहा है, तो उस टाइम मैंने काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को देखा, लाइक मेरे भी जो दोस्त होते थे जब मैं इंटर्नशिप कर रहा था तो वो क्या करते थे, पूरे टाइम लगे रहते थे किताबों के अंदर, वो पढ़ते रहते थे कि भाई हमारा तो सिलेक्शन हो जाए, हम तो MDS करेंगे BDS के बाद, क्योंकि हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा, कुछ समझ में नहीं आ रहा, इसलिए वो MDS की तैयारी कर रहे हैं और उसके पीछे भाग रहे हैं। अब उनमें से कुछ बच्चों का MDS में सिलेक्शन हो गया, कुछ को गवर्नमेंट सीट मिल गई, कुछ को प्राइवेट सीट मिली, कुछ को सीट ही नहीं मिली क्योंकि वो सेलेक्ट ही नहीं हुए। तो अब हम तीनों क्राइटेरियाज़ को एक बार देख लेते हैं कि चलो BDS कर ली, अब उसके बाद जब ये तीन तीन टाइप के लोग जब MDS में गए तो उनका क्या सिनेरियो रहा, मैंने सबसे बात करी है, ठीक है। तो फर्स्ट जो गवर्नमेंट जॉब, जिनको गवर्नमेंट सीट मिली है, अब वो गवर्नमेंट सीट के पीछे गए हैं और उनको अच्छा कॉलेज मिल गया। अब वो एक किसी पर्टिकुलर ब्रांच में है, लाइक सपोज़ मेरा एक फ्रेंड है, वो ऑर्थो ब्रांच उसने सेलेक्ट करी तो वो ऑर्थोडोंटिस्ट बन रहा है। अब मैं उससे जब बात करता हूँ तो मुझे क्या कहता है, यार सुनील तेरी लाइफ कितनी सही है, तू तो यहाँ पे clinic open करके बैठा है, अच्छा अर्न कर रहा है, यहाँ पे तो आ, हमें क्या है, हम यहाँ से MDS करके निकलेंगे तो हमें तो सिर्फ ऑर्थो ही आता होगा, क्योंकि सुबह से लेकर शाम तक हमें इतना वर्कलोड दिया जाता है कि नौ बजे से हमारा कॉलेज स्टार्ट होता है, पाँच बजे तक चलता रहता है, उसके बाद भी जो घर पे असाइनमेंट्स वगैरह करने होते हैं वो सब अलग है।
ठीक है, यानी कि अगर वो ऑर्थो की ब्रांच में गया है तो वो बाकी सारी चीज़ें नहीं कर पा रहा, लाइक वो रूट कैनाल्स नहीं कर पा रहा, वो एक्सट्रैक्शंस नहीं कर पा रहा, यानी कि वो उन सब चीज़ों से दूर हट गया है। तो अब उसका कहना यह है कि तुम BDS होके अच्छी लाइफ स्पेंड कर रहे हो क्योंकि तुम सब कुछ कर रहे हो, और हम क्या कर रहे हैं, सिर्फ ऑर्थो। ये बात रही उस पर्सन की जो गवर्नमेंट सीट लेके बैठा है। हाँ, नो डाउट स्टाइपेंड मिलता है, स्टाइपेंड मिलता है seventy thousand rupees per month का स्टाइपेंड मिलता है, लेकिन उसमें भी यही उसका कहना होता है कि ये सत्तर हज़ार रुपये चलो मेरे को तीन साल तक मिल रहा है, लेकिन तीन साल के बाद क्या, तीन साल के बाद तो मुझे सिर्फ ऑर्थो ही आ रहा होगा, और एक ऑर्थो नॉर्मल BDS भी कर लेता है, तो क्या हुआ, ठीक है। और बहुत आ, कम ऐसे चांसेस होते हैं, या बहुत आ, मतलब आपने देखा होगा कि इतने रेयर केस आते हैं कि हाँ आ, बहुत ही सुपर स्पेशलिटी की ज़रूरत पड़ रही है ऑर्थो के अंदर, या फिर आ, बहुत ही कॉम्प्लेक्स केस आ गया जिसके अंदर हमें मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच चाहिए, हमें तो भाई ऑर्थोडोंटिस्ट ही चाहिए। तो ऐसे बहुत कम केस हो गए हैं। और ठीक है, यहाँ पर वो नॉर्मल BDS आप देख रहे हो, चलो जुगाड़ में ही सही BDS लोग कर तो लेते हैं ना ऑर्थो। तो आ, उनका कहना ये होता है यार फिर हमारे पास कौन आएगा, क्योंकि एक BDS ऑर्थो का जो रेट लेता है वो सोचो बीस पच्चीस हज़ार में ऑर्थो कर देगा, ऑर्थोडोंटिस्ट कहेगा मैं सुपर स्पेशलिस्ट हूँ, मैं चालीस पचास हज़ार लूँगा, तो वो रेट का कंपैरिजन आ जाता है। लेकिन नो डाउट अगर सुपर स्पेशलिटी करी है ऑर्थो में तो नो डाउट बहुत अच्छा काम आता है उनको और बहुत अच्छा अर्न कर सकते हैं अगर वो एक अच्छी जगह पर जाते हैं। लाइक अगर आप मुंबई में चले जाते हैं, अगर आप दिल्ली साइड में चले जाते हैं जहाँ पर सिर्फ सुपर स्पेशलिटी को देखा जाता है, जहाँ पर सिर्फ आ, ऐसे लोग हैं जिनको पता होता है कि हाँ ऑर्थोडोंटिस्ट क्या करता है, पेरियोडोंटिस्ट क्या करता है, पीडोडोंटिस्ट क्या करता है, उनको पता है, तो वो वहाँ पर वो सुपर स्पेशलिटी चल जाती है। लेकिन ऐसी जगह पर, ऐसी सिटी जहाँ पर डेंटिस्ट, अरे ये तो दांत निकालने वाले डॉक्टर है, बस उनको सिर्फ इतना पता है कि ये दांत निकालना और ये टोपी लगाना ही ये डेंटिस्ट का काम है। ऐसी जगह पर अगर आप सुपर स्पेशलिटी अपनी लेकर जाते हो, थोड़ा सा चैलेंजिंग हो जाता है उस चीज़ में कोप अप करना। तो ये तो रही गवर्नमेंट सीट वाले की बात। दूसरी चीज़, ऐसा भी एक पर्सन था जो पढ़ रहा था वहाँ पर और जिसको प्राइवेट सीट मिली। सेम उनका भी यही सवाल कि सुनील सुबह से शाम तक एक ही काम करते रहते हैं और हमसे अच्छे तो आप हो, BDS हो और अच्छा अर्न कर रहे हो और सारी चीज़ें कर रहे हो, सब कुछ परस्यू कर रहे हो, ठीक है। तो उनको यही दिखता है कि भाई आप तो सब कुछ कर लेते हो। तीसरा पर्सन जिसने अपनी पूरी इंटर्नशिप को पढ़ाई में लगा दिया लेकिन उनका सिलेक्शन नहीं हुआ। अब वो क्या करते हैं, अब उनके हाथ से इंटर्नशिप जा चुकी है, क्योंकि इंटर्नशिप का ही वो पीरियड होता है जब आप अपना काम सीखते हो, ठीक है, आप एक्सट्रैक्शंस, रूट कैनाल और ये सब सीखते हो। लेकिन अगर आपका फोकस पूरा MDS पे है इंटर्नशिप के टाइम पर, तो ऐसा हो जाता है कि आप छुट्टी ले लेते हो क्योंकि आपकी प्रायोरिटी क्या रहती है, एमडीएस करनी है, है ना, पढ़ाई करनी है। तो आपकी प्रायोरिटी जब वो रहती है ना तो आपका फोकस ऑटोमेटिकली क्लिनिकल उसमें कम हो जाता है और आप प्रैक्टिस नहीं करते हो। तो इस केस में क्या होता है कि अब उसको ना एमडीएस मिली ना ही वो बीडीएस बन पाया। तो यहाँ पर मेरा जो सजेशन है आप सबके लिए वो ये है कि एमडीएस करने से पहले सबसे पहले एक अच्छे बीडीएस बनो, क्योंकि आप बीडीएस करने के बाद सीधा एमडीएस के पीछे भागते हो ना, वो चीज़ फिर आपका काम ख़राब कर देती है कई बार। हाँ, अगर आप बिल्कुल आपका दिमाग एकदम सटीक उस पे है कि मुझे एमडीएस करके यहाँ जाना है इस पर्टिकुलर जगह पर, लाइक मुझे यहीं पे जाके सुपर स्पेशलिटी को प्रैक्टिस करना है, अगर आपका विजन बिल्कुल क्लियर है you can go for it. लेकिन अगर आपका मिशन या फिर आपका विजन इस तरीके का है कि आप सोचते हो कि यार वो भी कर रहे हैं तो मैं भी कर लेता हूँ, that is a wrong approach कि आप वो सही नहीं कर रहे हो। तो बीडीएस अच्छे बनो, उसके बाद एमडीएस के बारे में सोचो। और ऐसा बिल्कुल ज़रूरी नहीं है कि BDS ke baad MDS krna zaruri he, क्योंकि मैंने ऐसे कई सारे बीडीएस देखे हैं जो एमडीएस से काफ़ी अच्छा अर्न कर रहे हैं, क्योंकि वैल्यू हमेशा जो होती है वो स्किल की होती है। अगर आपकी स्किल आपके अंदर है तो फिर आप कहीं पे भी अर्न कर सकते हो, आप कुछ भी अर्न कर सकते हो। तो सारी की सारी चीज़ें डिपेंड करती है स्किल्स के ऊपर। अगर आपके अंदर स्किल है तो आप अर्न कर लोगे बीडीएस रह कर भी, ठीक है। अरे जो बीडीएस नहीं है वो भी अर्न कर रहे हैं, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा कि बिना बीडीएस के ही आप वो चीज़ें करो, लेकिन मैं एक एग्जाम्पल आपको दे रहा हूँ कि स्किल्स की वैल्यू होती है, ठीक है। अगर आप अच्छी रूट कैनाल कर सकते हो, अच्छा एक्सट्रैक्शन कर सकते हो, आप ऑर्थो सीख के या कुछ भी अभी सब कर ही रहे हैं ना, अगर आप वो भी करते हो तो आप अर्न कर लोगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने ऐसे बीडीएस को भी देखा है जो भाई साहब एक इम्प्लांटोलॉजिस्ट से अच्छे इम्प्लांट डालता है और उससे ज़्यादा इम्प्लांट डालता है, पर डे के चार चार पाँच पाँच फुल माउथ केस करता है एक बीडीएस रहकर, और उसको बाकी एमडीएस लोग अपने पास कंसल्टेशन के लिए बुलाते हैं। तो ऐसी ऐसी ऐसे ऐसे डॉक्टर्स को मैंने देखा है मार्केट के अंदर। तो ऐसा बिल्कुल ज़रूरी नहीं है कि एमडीएस ही करनी है कि यार वो हाइप बन गया है, नहीं, आप अपनी स्किल के बेस पे अच्छा नाम कमा सकते हो। हाँ, अगर आपको अंदर से ऐसा लगता है कि नहीं मेरे को इस पर्टिकुलर चीज़ को और अच्छा सीखना है, मुझे पैरियो के अंदर जाना है, मुझे बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है कि है ना पैराडोंटोलॉजी के अंदर, या फिर मुझे बहुत इंटरेस्ट है पीडोडोंशिया के अंदर कि भाई मुझे तो बच्चों का ही स्पेशलिस्ट डॉक्टर बनना है, मुझे इसी के बारे में सीखना है, तो वो अलग मैटर है। ये आपकी हॉबी एक तरीके से आपका दिल करता है उस चीज़ को करने का, तो आप कर सकते हो। लेकिन अगर सब लोग कर रहे हैं तो आप कर रहे हो, इसका कोई मतलब नहीं बनता। तो clinic opening series के अंदर मुझे सबसे पहला जो थॉट आया दिमाग में वो यही था कि काफ़ी लोग BDS MDS का पूछते हैं, तो मैंने सोचा यही सबसे पहला वीडियो होना चाहिए clinic opening series से पहले, ताकि आपका माइंड क्लियर रहे कि आपको क्या करना है। आने वाले वीडियोस के अंदर मैं और भी चीज़ें एक्सप्लेन करूंगा। तीन चार वीडियोस की सीरीज़ होगी जिसके अंदर टोटल आपको मैं बता दूंगा कि क्लिनिक कहाँ से कैसे ओपन होता है और क्या-क्या इसमें चीज़ें होती है। तो I hope आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि bds ke baad MDS ज़रूरी है या नहीं। तो इन्हीं शब्दों के साथ this is doctor Sunil signing off.